नमस्कार दोस्तो जैसी किष्णा जैसी गाली दोस्तो कैसे आप सब उम्मीद करता हूं खुस होंगे सुखी होंगे संपन्द होंगे पर ब्लाजिंग हमेशा आप लोग के साथ में आप लोग जहां भी रहें हमेशा स्वस्त रहें सुखी रहें संपन्द रहें दोस्तों आज की जाटकारी आपको देने वाला हूं यह सनी संबंदित है अगर आपके उपर शनी चल रहे हैं सनी की दसा चल रहे है तो कुछ ऐसे आपको कुछ स्साम मतलब सिंस्टम समझ में आएंगे क कि अगर आपने को गलती नहीं कि ऑफिके कोई काम गलती सबसे पहले तो दिमाग को क्योंकि उनके तीन चरण आते हैं पहला चरण जो होता है अधिया जिसे कहा जाता है साड़े साथ साल के तीन तीन चरण होते हैं एक होता है जो दिमाग में आता है दूसरा आता है सीने में आता है और तीसरा चरण जो होता है वो चरण में आता है मैं आपको ऐसे उपाय बताऊंगा, छोटे-छोटे सुपाय हैं, अगर यह उपाय कर लेंगे, तो सनीद की कोई भी पनोती आपकी होगी, तो वो उतर जाहेंगी। संघर्स सबसे ज़्यादा लगा रहेगा, कोई भी सपोज आपने कोई काम नहीं किया, गलती नहीं किया, लेकिन घरवाले क्या बोलेंगे, अरे इसी नहीं यह काम किया है, इसी की गलती है, घर में लड़ाई, जगड़े, कले, सब कुछ लगा रहेगा, भागा दोड़ी लग करता नहीं चलता है कि हमारे फूर कौन से ग्रह की दसा चल रही है, तो सनी देव को सबसे ज़्यादा सांथ करने के लिए जो है, वह सबसे पहले आप पकड़ लीजिए हनवान जी को, दूसरा पीपल देखो, और तीसरा शंकर भगवान को, इनकी पूजा करना आप सुरू क दूसरा शनी आपके सांथ रहेंगे, तो शनी को सांथ करने के लिए मैं कुछ उपाय आपको बता रहा हूं, छोटे से उपाय हैं, आप शनी के बार के दिन में क्या करें, महिलाएं जो हैं, और पुरुस जो हैं, काले कपड़े पहनना सुरू करतीजिए, शनी बार के दिन म आठ उडद के दाने और साथ में आठ काली तिल इनको गेन करके कि आठ की मात्रम ही होनी चाहिए, तीक है, आठ उडद के दाने साबूत ले लें, और आठ काली तिल के दाने, यह ले करके और चावल जब पका रहे हैं, आप तो इसमें डाल दीजिए, सभी दोग खायंगे, इस इस घर के सभी सदस्य के उपर जिसकी उपर भी शनी की दसा है वो सांथ होना शुरू हो जाएगी शनी वार के दिन में काली सब्जियों का प्रयोग करें जैसे की काला बैंगन हो गया काले फल देख लें इन चीज़ूं कर जतना यूज करेंगे उतना जाद आपके शनी शानत रहेंगे और हमेचा शनिवार के दिन में पीपल देव की पुझा जरूर करें शनिवार के दिन में कहा जाता है दोस्तों कि माता लक्षमी का पीपल देव के नीचे वास होता है तो आप लोग एक काम करें उड़त की जो दाल होती है उड़त की दाल को फुला दें इसको पीस करके इसका दिया बना और आठ बाती का लेटी हुई बाती और शनी का जो अंक होता है आठ का होता है तो इसको गौध भूली बेलन है याले कि संध्या के समय पीपल वृक्षमें हर सभीवार को नियम मना लीजे कि आठ बाती का मतलब कि एक बाती बनाएंगे उसके दो मुखो जाएंगे एक और बन मंत्र है ओम समसनेश्चराय नमहा इस मंत्र का आठ बार जाप कर ले या फिर वैदिक मंत्र है ओम प्राम प्रीम प्राम सह सनेश्चराय नमहा इस मंत्र का आठ बार जाप कर ले या फिर एक विसेश मंत्र है जो उनकी इस्तुति की जाती है ओम नीलान जनस समा भाशम अगर इसका आठ वार जाप कर लें तो और भी अच्छा रिजल्ट मिलेगा साथ में आठ परिक्त्रमा पीपल देखी कर ले शरीवार की शरीवार ये नियम बना लिजे दोस्तो कोई भी परिशानी आपको टच नहीं करेगी शनी एक ऐसे ग्रह हैं जो कर्मों के अक्वार्डिक आपको रिजल्ट देते हैं अगर दूसरे ग्रह भी आपको परिशान कर रहे हैं तो शनी उनको भी कंट्रोल कर देते हैं और शनी को कंट्रोल करने के लिए सबसे बैस तरीका में बता रहा हूं पीपल हनुमान जी और शंक पहले उनको ज़ल चड़ाएं कच्च दूठ चड़ा सकते हैं दूबत्ती करें और एक पत्ता उनके आग्या ले करके पीपल ही रिकषिसे पहले आग्या ले हाथ जोड़े उनसे आग्या ले यहे परस्पति राज मैं आपसे एक पत्ता आपका लेना चाहता हूं आपनी जो कि तो चेंज कर दें दूसरा राता है दूसरा पत्ता निया conductivity कर दीजे के पैसे को अक्रवन आते रहेंगे अगर शनी की तक करण पैस नुकसाद हो रहा है बरकत नहीं हो सांतु facto प्रियोग में आ जो होता है कर ल्त कर लें मौझे जी को शंकर भगवान जी यहां हनौन जी को बहुत प्रीय है जो प्रहण प्रेयोग को करेंगे तकने कने कि नहीं सकी होता है यह पर सरसो के दे यह कालेतीना लैप कर दें लेप करने के बाद में इसमें ओम सर्बकृष हराय नमहा यह मंतर लिख करके तीन पत्ति लाएं एक पथ्त शन्करजी को Aham Sh Kylie आता निए और साथ में दोस्तों. एक चीज हमेसा याद रखें कि शनी वार के दिन में जितना हो सके पैरों की गुटने के नीचे नीचे जो होता है गुटने के नीचे से बैक साइड में यह आपका पैर है और यह बैक साइड पीछे साइड में आपको क्या करना है सर्सों के तेल की मालिस करनी है गुटने के न मंदिर जाए आसपास कहीं देख लीजिए कि शनी मंदिर है वैसे आजकर तो हर जगर शनी मंदिर हो गए हैं तो शनी बार के दिन में आठ काली उड़द आठ काले तिल और साथ में सरसो का तेल अगर हो सके तो मोची वाली जो कील आती है वो ले जाएं कोईला ले जाएं और इन सब चीजों को शनी देव की मंदिर में लिजा करके शनी देव की नजरों से नजर नम लाएं कभी भी याद रहें कि शनी देव से कभी भी नजर से नजर मिला बिना उनकी चरणों में देखते हुए एक एक चीज ओम संसनेश्य रायनमा आठ वार मंतर पढ़ सकते हैं या ओम प्राम ट्रीम प्राम्शय सनेश्य रायनमा इस मंतर का आठ वार जाब कर सकते हैं या पुरुज मैंने बताए इस्तुति कर सकते हैं आठ वार इस्तुति कर लें और आठ परिक्रम ले लें और कभी भी दोस्तों शनी देव को जब आप कुछी चढ़ाते हैं तो कभी कि यहां शनी देव आपकी नजरों से दूर हो गए तो ऐसे बैक हो जाएं कभी भी पीट दिखा का कि शनी देव को मंदि से कभी न जाएं इसे उनकी वक्रिष्टी और भी ज़्यादा बढ़ा जाती है और हो सके दोस्तो तो रात में सोते समय काले पैंसे अपने पैरों के तलवों में आठ नंबर लिख दे यह आप शुक्रवार ही रात्री में करें और जितना ज़्यादा यह नंबर आपके पैरों चपलों में भी लिख दे और जितना ज़्यादा यह नंबर घिसेगा उतने क्यों पर लग जाता है लेकिन यह री बोल रहा हूं कि शनी बिना बज़े सजा देते हैं यह हमारे करमाज होते हैं करमाज के अनुसार ही हमें सजा भीकती है शनी देव जो है न्याय के देवता माने गए तो उने से सच्ची सरद्धा से सच्चे विश्वास से उनकी पूजा क पढ़ना सुरू करिए और शनी बार के दिल में जितना हो सके काली चीजों का यूज करिए काले कपड़े पहन सकते हैं तो सबसे बैस्ट है अगर काला कपड़ा नी पहन पा रहे हैं तो काला कपड़ा सिर में डाल करके और जो मैंने मंत्र बताएं इस मंत्र का 108 जाप करें शनी देव का और हनुमान जी को सर्सों के तेल कर दिया जरूर जलाएं यह चोटे-चोटे से प्रेवक दोस्तों आपके जिद्दिगी में सारी परिशानियों को दूर कर सकते हैं करके देखिए दोस्तों ृजिखो बहुत ज़्यादे लगी है शनी की पनलोटि लगई है शनी की पनलोटि दूर होगी है और शनीवाें दिन दोस्तों अगर नं करते हैं तो यह बहुत जाद अच्छा निगरीवें और करना शनीदेव और गरीबों के नहीं निदे ai-त कर में सबसे ज़्यादा खुस होते हैं अभी ठंड का मौसम चल रहा है यह कंबल दान कर दें तो आपकी कोई भी परिशानी होगी दोस्तों शनी से रिलेटेड वो दूर हो जाएगी और जब भी शनीवार पढ़े तो यह था सकती ग्यारा रुपए एक्किस रुपए एक्क्यावन रुपए एक स्विक रुपए या फिर खाने पीने की चीज़े यह गरीबों में दान करें उड़त की डाल के बने हुए अगर आपको चीज़े दान करते हैं तो बहुत अच्छ चने की डाल की जो besan मनता है इसकी एक आपको क्या करने है बड़ी सेक रोटी बनानी है श्यक Marilyn अब रोटी जो बनाइंगे अ इसकी तो एस रोटी को आपको सरसो के तेल में आपको सेक नी है सरसो के तेल में शैक करके सेक करके सटीवार के दिन ही खाले कुछ्त्य को ही आको खिलाएं Sedit किती नी बड़ी नहां दवाय सर नहीं कर रहें डॉक्तर के पास पैसा दे कर ठक गए तो यह प्रयूग आप कर लीजए आपकी बड़ी से बड़ी बीमारी दूर हो जाएंगी करके देखिए दोस्तों तो आज के लिट नहीं दोस्तों अगर जंकरी पसंद आए वीडियो को लाइक कीजिए शेर कीजिए तुब ते दोस्तों नेक्स वाली वीडियो में तब तक के लिए जैशी किष्णा जैशी काली आप और आपका परिवार हमेसा स्वस्त रहे सुखी संपन्दरे